हेलो एव्रिवन वेल्कम टू मैं चानल वीलव फॉर्चुन डबल वन डबल वन तो आज मैं एक पिक कार्ड रीडिंग लेके आ गई हूँ और आज का टॉपिक यह है कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो चाहे वह आपके क्रश हो फ्रेंड हो लवर हो पार्टनर हो कोई भी ह हजबन वाइफ हो कोई भी हो वह अभी क्या सोच रहे हैं उनकी करेंट फीलिंग्स क्या है आपको लेकि आप दोनों के रिष्टों को लेके वह इस वक्त क्या सोच रहे हैं को आपको क्या मैसेज़िस देना चाहते हैं आपके लिए क्या गाइडिंस है यह सब हम आँच जो भी कार्ड आपको अट्रेक्ट करता है उसे आप चूस कर लीजे कार्स के टाइम स्टैम्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी गाइस यह एक टाइम लिडिंग है जेंडर स्पेस्फिक भी नहीं है तो मेल फीमेल आप दोनों इसे देख सकते हो और किसी भी वक् कर सकते हो या फिर किस्टल्स बाइक कर सकते हो ओके तो चलिए हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं लेकिन अगर आप लोग मेरे चैनल पे नहें आये हो तो प्लीज काई सब्सक्राइब कर दीजेगा और वीडियो को लाइक करना ना भूले और साथ में पसंद आये तो कमेंट ज़रूर कीजेगा तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग तो चलिए हम देखते हैं तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूं तब तक गाईस आप तो प्लीज पॉस्टिफ रहे हैं और फोकस बनाके रखिए अपने पार्टनर के उपर टाकी इनर्जी इक्करेट receiving 27 कि अभरेश हो उप उपने रही हैं तब टाकी इनर्जीस आपने रही करेज में हों आप जाद़ा वरीस नहीं ले रहे ओ ज्यादा स्ट्रेस닝 में ले ओ आप अपने strength पे हो बट कही न कही मुझे लग रहा है आप जिनके बारे में भी सोच रहे हूँ या आपके जो भी पात्नर है वो कही न कही थोड़ा सा strength में lag कर रहे हैं उनके अंदर strength की कमी है courage की कमी है ओके यह चीज यहां पर definitely लग रहा है आप इतने सारे obstacles, hurdles, pains को face करके रहे हैं वो तो सबसे पहला card है guys the world 11 नमबर आपके लिए important हो सकता है 10 नमबर आपके लिए important हो सकता है okay signs यो है वो है Leo बहुत prominent है यहाँ पे Scorpio है Aries है King of Cups water sign है Cancer Scorpio Pisces, Libra है और भी cards देखते हैं guys इसके बाद मैं आपको clearly बताती हूँ 10 of Cups the Magician दो cards आगे है 10 of Pentacles, Wheel of Fortune, okay bottom of the deck से है हमारे पास 7 of Pentacles so यहाँ पे water sign है, air sign है, earth sign है, fire sign है, सारे signs मौझूद है guys जो आपके आपके partner के हो सकते हैं okay I hope आपको cards दिख रहे होंगे अच्छे से so क्या है आपकी partner की या फिर जिनके बारे में सोच रहे हों यह male female दोनों के लिए guys gender specific नहीं है okay तो चलिए देखते हैं कि क्या है उनके feeling सबसे पहले तो यह जो person है आप दोनों की beach की दूरिया को खतम करना चाहते हैं definitely किसी किसी के लिए हो सकता है कि physical distance है हो सकता है आपके partner दूसरे city दूसरे country में रहते हूँ okay या फिर अभी के लिए दूरिया है कहीं और रह रहे हैं या फिर बहुत time से मिले रहे हैं रहे हैं इसके physical separation है बहुत time तक हो रहे है बहुत टाइम्स हो सकते हैं, मिले नहीं हो, साथ में टाइम स्पेंड नहीं किया है, किसी किसी के लिए ओनलाइन डेटिंग भी हो सकता है, कि first meet up low का हुआ नहीं है, तो आपके जो भी person है, वो चाहते हैं, कि आप दोनों की बीच की जो distance है, वो खतम हो, ये person आपके तरफ आए ठीक है, और आपसे मिल पाए, because इनकी जो ultimate wish है, वो ये है, कि ये आपके साथ future को आगे लेके जाना चाहते हैं, ये person planning कर चुके हैं already, कि इनको आपके साथ शादी करना है, इनको आपके साथ ही इनको बच्चे चाहिए, ठीक है, definitely यहाँ पर दो family card है, कोई कोई के लिए हो सक ये person चाहते हैं, कि आप लोग फिर से merit life में आओ, आप लोग के बच्चे हो, आप conceive करो, या फिर वो conceive करें, okay, definitely ये person आपके साथी future देखते हैं, आपके साथी एक stability चाहते हैं, अपने जिंदिगे को, अपने family को, ये person आपके साथी आगे बढ़ाना चाहरे हैं, ये इस वक् प्रतब कैसे भी करके, ये बस जो दूरिया है, ये जो distance है, वो खतम हो, जो separation का face चल रहा है, जो कि खतम होने का नाम ले रहा है, ये फिर खतम नहीं हो पा रहा है, वो जल्दी से खतम हो, क्योंकि आपके पास आपके साथ समय बिताना चाहते हैं, क्योंकि इन्हों आपने ज इस वक्त ये जो person है, आपको manifest कर रहे हैं, definitely, हो सकता है कि आप इनको manifest कर रहे हैं, ये भी person knowingly or knowingly आपको manifest कर रहे हैं, ये person daydreaming कर रहे हैं, ये person planning कर रहे हैं, जो planning करना, daydreaming करना, सोचना, वो भी एक तरह का manifestation ही होता है, तो ये person भी आपको अपने जिंदगे में manifest कर रहे हैं यह person चाह रहे हैं कि आप उनके तरफ एट्रैक्ट होके आप उनके तरफ आ जाओ आप उन्हें फिर से प्रपोस करो या फिर आप उनको बुलाओ ठीक है यह person आपको justice देना चाहते हैं हो सकता है कि पहले यह person जो थे यह person ने कुछ बातों को छुपाया कुछ चीज़ों को नहीं बताया और जो उनकी true feelings जो यह पहले से initial days थी जो यह planning करके बैठे थे उस चीज़ को यह बता नहीं पाए आपको तो अब यह चाहते हैं कि यह person आपको justice दे क्योंकि इन्होंने आपके साथ कुछ ना कुछ injustice किया है आपको अपनी feelings ना बता कर आपसे दूर होके तो यह person definitely आपको justice देना चाहते हैं किसी किसी के लिए हो सकता है कि आपके जो person है already married हो कहीं और और यह जो person है legal issue से जा रहे हैं और यह सब को निकाल के यह person आपके तरफ आना चाहते हैं अकम लोगों के लिए और जो लोग single से उनके लिए यही है कि यह person already plannings कर चुके हैं आपको justice देना चाहते हैं अपने emotions पर एक्सप्रेस करना चाहते हैं और यह person खुद manifest करें यह person नहीं चाह रहे हैं कि यह आके आप से आगे बात करें चाह रहे हैं कि यह आपको manifest करें ताकि आप उनके पास जाओ आप उनसे बात करो यह person ने destiny पे छोड़ा हुआ है आप दोनों का रिष्टा बिकास यह person हो सकता है बहुत जादा destiny पे विश्वास रखते हो और उन्हें एक दिलासा है उन्हें एक विश्वास है कि आप दोनों का जो रिष्टा है वो distant है और इस person को पूरी तरीके से आशा है अभी भी यह person होप कर रहे है कि destiny जो है आप दोनों को फिर से मिलाएगी आप दोनों का एक तो यह person चाहते हैं इनकी current feelings यह ही आपको लेके प्यार तो बहुत करते हैं guys आपको लेके अपनी family भी देखते हैं यह person आपके साथ यह रिष्टा फिर से बनाना चाहते हैं चलिए और भी cards देखते हैं हम आपके लिए 10 number बहुत important है guys जिसका मतलब है कि कुछ चीजों की completion होगी कुछ cycles end होगे नई cycle start होगी ठीक है इसका मतलब यह है कि आपकी जिंदिगी की नई शुरुआत होगी आपकी रिष्टे की नई शुरुआत होगी ठीक है किसी किसी के लिए हो सकता है कि यह जो person है October month में ही जिसके जिसके 10-10 11-11 एक अपकी डेफिनेटली तो यह symbol है यह symbol है Synchronicities है जो आपको बता रही है कि आपके जिंदिगे में कुछ चीजों का अंत होके एक नई शुरुआत होगी हमारे पास है Friendliness यह person बहुत प्यार करते है आप से अगर आपकी जो feelings है ठीक है उतने ही feelings इनके अंदर भी है आपको लेके आपको यह soulmate की तरह मानते है यह आपको other half की तरह मानते है यह आपके साथ partnership चाहते है आपके साथ चाहते है कि जो भी friendliness थी आप दोनों के बीच में वो फिर से regenerate हो फिर से वो आपको propose कर पाए commitment दे पाए फिर से जितने loveable way में आप दोनों रहते थे वैसे रह पाओ बहुत प्यार है इनके अंदर बहुत ही जादा प्यार है ठीक है emotions बहुत है अगर आपको लग रहा था emotions बहुत है new vision अगर आपको doubt था कि यह person सही में प्यार करते भी है या नहीं या करते है तो आते क्यूं नहीं है तो यह ज़रूर आएंगे guys बिल्कुल बहुत जल आएंगे यह person क्योंकि बहुत प्यार है इनके अंदर आपके लिए new vision इनकी जो perspective है आपको लेके आप दोनों की रिष्टे को लेके वो change हो चुका है यह दूसरे dimension से feel कर पा रहे है आप दोनों की connection को हो सकता है कि आपके साथ telepathically connected हो या फिर आप inner work कर रहे हो जिसके वेज़े से आपके person की जो thought process है उसमें change आ रहा है किसी किसी के लिए बिल्कुल और यह person चाते है कि आप भी उस नजरे से देखना start करो ठीक है वो नहीं चाते है कि पुरानी चीज़ों को आप दबाके बैठे रहो patience bottom of the deck से भी हमारे पास था seven of pentacles तो यह person ने थोड़ा सा patience रखा हुआ हो सकते है कुछ चीज के वेट कर रहे है किसी चीज में success चाह रहे है कुछ भी चीज़े हो सकती है या किसी problem से निकलना चाह रहे है सब के लिए अलग-अलग होगा तो यह person ने थोड़ा सा patience रखा हुआ है next full moon में हो सकता है कि यह person आपके पास आजाए या आपका communication हो जाए इनके साथ लेकिन इन्हों थोड़ा patience रखा हुआ है patiently यह थोड़ा slow है लेकिन आएंगे यह जरूर ठीक है क्योंकि इन्होंने अलड़ी सब कुछ प्रैनिंग करके रखा है तो जब यह आएंगे तब आपके साथ जरूर कुछ ना कुछ यह high level of commitment में जरूर जाएंगे success यह person आपके साथ success चाते हैं आप दोनों के रिष्टे में success चाते हैं यह चाते हैं कि आप दोनों के रिष्टे को कोई एक नाम मिले schizophrenia definitely यह person थोड़े से indecisive हैं थोड़े से अभी confused हैं हो सकते हैं कि कुछ इनके issues चल रहे हैं जैसे मैंने कहा कि इनके अंदर courage नहीं है तो थोड़े से यह confused हैं कि आप उन्हें अपना होगे कि नहीं कैसे क्या होगा ठीक है तो थोड़े से tension में हैं फिर हमारे पास postponement तो इस person को लग रहा है कि फिलाल के लिए थोड़ा सा पूश्ट पॉन करना बेटर है बिकास अब यह person आपके life में इन आउट नहीं करना चाहते अब यह person कोई गलती कोई गलतियां नहीं करना चाहते जिसके विए से यह person कोई action ना लेकर आपको direct manifest कर रहे है और इन्हें शायद पता है अल्रीड law of attraction manifestation के बारे में इसके विए से यह सब ट्राइ कर रहे है ताकि आप दोनों की जो bond है वो और भी strong बने भले ही time लगे लेकिन जो भी हो आप दोनों के relation में कोई भी चीज जो भी हो वो secure रहे ठीक है तो यह चीज देख रही है मुझे यहाँ पर guidance देखते हैं guys आपके लिए क्या guidance में जो आप दोनों के रिष्टे को लेके फिर हम उनके messages देखेंगे Lady Venus और ए guidance card निकालेंगे हम Lord Ganesha Okay So Lady Venus Downloads and Understanding Truth is being revealed Deep insights are coming from heaven and the astro realm तो definitely अगर कुछ बाते चुपी हुई थी आप दोनों के रिष्टे में अगर आपको हमेशे डर रखता था कि यह परसंट को चुपा रहे हैं तो आपको अपने आप सारी जो truth है आपको पता चलेगा आपके intuition बहुत दा strong होगी हो सकता है कि आपको dreams लगने लगे यह person आपको खुद बताए लेकिन जो भी secrets अभी तक है आप दोनों के बीच में और जो भी यह person अभी तक चुपाया है पने true emotions को वो भी आपको बताएंगे आपको सारी चीजों का पता चल जाएगा ठीक है सारी चीजें आपके सामने reveal हो जाएंगी तो tension की कोई बात नहीं है तो यह Lord Ganesha infinite abundance obstacles are being removed spiritual support and connection are increasing तो definitely आप दोनों के बीच में आप दोनों के रिष्टे में किसी भी तरह के obstacles जो हैं वो कम हो जाएंगे and definitely आप दोनों के रिष्टे में abundance आएगा fulfillment आएगा आप दोनों के connection में आप दोनों की जो spiritual bond है वो जादा बढ़ेंगी ओके और आप को Lord Ganesha के blessings मिलेंगे definitely तो चलिए अब मेसेज़ देखते हैं कि आपके partner आपको क्या messages देना चाहते हैं तो सबसे पहला message है twin flame तो कुछ लोग आप लोग twin flame journey में हो सकते हैं इस person के साथ या आपके divine counterpart हो सकते हैं confirmation मिल रहे हैं क्या मैं तुम्हारे लिए deserving हूँ ठीक है तो इन्हें शाहिए थोड़ा लगता है कि ये enough deserving नहीं है आपके लिए ठीक है तो ये पूछ रहे हैं आप से जिसके वेज़े से ये थोड़े confused रहते हैं कि इनको डर रहते हैं कि ये क्या enough capable है आपके लिए फिर है बस अब और नहीं तो ये अब और नहीं रुकेंगे ये आपके तरफ जरूर आएंगे अपनी feelings को express करेंगे क्योंकि ये सेहन नहीं कर पा रहे है फिर है अब और नहीं again मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ या आ रही हूँ तो ये परसन आपके तरफ वापस आएंगे जरूर आएंगे विकास अब ये और वेट नहीं कर सकते फिर है मैं तुम्हारे गोद में सर रखकर सोना चाहता हूँ या चाहती हूँ जेंड़ स्पेस्फिक नहीं है male-female दोनों के लिए है तो ये परसन आपके lap में सुना चाहते हैं थोड़ा सुकून पाना चाहते हैं फिर है मैं तुम्हें छूना चाहता हूँ यह चुना चाहती हूं तो इसे they want to touch you they want to feel your presence और भी देखते हैं cards सबसे पहला message है I want you to read my silence because I can't express तो इन्हें express करने में problem हो रहा है लेकिन यह चाहते हैं कि आप उनकी home issue को पढ़ लो ठीक है अगर वो चुप है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो अपसे प्यान नहीं करते हैं फिर focus on yourself please वो चाहते हैं कि आप अपने उपर ध्यान दो आप अपने उपर focus करो आप tension में मत रहो फिर I thought that we aren't meant to be with each other because of our differences but you know what I am realizing my mistakes but my ego is coming in between तो यह person को पहले लगा था कि आप दुनों का रिष्टा चलन नहीं पाएगा लेकिन आप उन्हें लग रहे हैं कि इन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी आप से दूर होके आप भी आना तो चाहते हैं लेकिन इनके ego बीच में आ रहा है फिर है you are my soulmate love तो यह आपको अपना soulmate मानते हैं या आप लोग कुछ लोग soulmate connection में भी इस person के साथ हो सकते हो तो guys यह थी आप लोग के reading I hope आप लोग को पसंद आए अगर पसंद आए रिजुनेट हुई है तो please do like, comment and subscribe मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स वीडियो में तब तक के लिए Bye Bye Pile 1 Hello Pile No. 2 जिनों ने में Pile 2 या फिर change को चूज किया है देखते हैं कि आप जिनके बार में सोच रहों या फिर जो भी आपके पार्णर है उनकी current feelings क्या है, वो क्या सोच रहे हैं इस वक्त आपको लेके, आपके रिष्टो को लेके guidance भी देखेंगे और साथ में हम personal messages भी देखेंगे तो एक gender specific reading नहीं है guys आप male female दोनों के लिए ही है चलिए हम देखते हैं जब तक मैं shuffling कर रही हूं तब तक guys आप लोग positive रही है and focus बना के रखी अपने partner के उपर so guys मुझे लग रहे है कि आपको कुछ good news मिलने वाला है बहुत जल आपके और आप दोनों के रिष्टे में balance आने वाला है आपके खुद की feminine and masculine energy balance ने वाली है and आपके partner की भी होने वाली है definitely कुछ good news आपको मिलेगा हो सकता है कि relationship के थ्रू मिले ठीक है या person का communication मिले या फिर आपके personal life में कुछ आपको opportunity मिले या कुछ good news मिले but definitely कुछ good luck आपके वे में है okay यह कुछ extra message आए challenge message रो मैं आपको बता दिया so all the best सबसे पहला कार है four of wands 11-11 twin flame energy for some of you fire sign aries Leo Sagittarius four of swords air sign aquarius Libra Gemini okay आप दोनों की situation मुझे stagnant लग रही है हो सकता है कि आप जिनके बार में सोच रहे हो वो अभी resting position है queen of pentacles earth sign Virgo Taurus Capricorn पहले मैं कास निकाल देती हूं फिर मैं आज़ी से बताती हूं आप लोगो को okay queen of swords the hanged man temperance four of pentacles okay so earth sign, water sign, fire sign, air sign सारे signs ही मुझूद है guys जो आपके पार्टनर के हो सकते हैं या आप दोनों के चार्ट में हो सकते हैं ये कुछ signs सो देखते हैं कि उनकी फिलिंग्स क्या है करेंट फिलिंग्स हैं उनक्या सोचने हैं इस वाग देखो ये जो परसन है इनको ऐसा लगता है कि आपके रूडनेस के वज़े से आप दोनों के बीच के आर्गुमेंट्स के वज़े से जो आप दोनों का जो बेस है जो connection का जो बेस है जो पिलर्स है वो कहीना कहीं डगमगा गये हैं ठीक है कुई नव स्वाच के एनरजी है कुई नव पेंटिकल्स के एनरजी मैं बताती हूँ ज़रूरी नहीं है कि third party situation है कि हम current feelings के वारे बता रहे हैं तो इस person के ऐसा लगा कि आपकी थोड़ी rudeness हो सकते हो ज़रूरी नहीं है जेंडर स्पेसिफिक हो के energies पे जाईएगा तो हो सकते है कि इनको ऐसा लगा कि आप दोनों के misunderstandings के विएसे arguments के विएसे rudeness के विएसे आप दोनों की जो नीव है आप दोनों की जो pillars है connection के वो डगमगा गए है थोड़े से hill गए है ठीक है जिसके विएसे यह जो person है resting position पे चले गए यह ना कुछ action लेना चाह रहे हैं अभी और ना इनने समझ आ रहे है कि यह क्या करें कुछ लोग ठीक है और यह person है spiritual awakening के पर से जा रहे हैं जिसके वेसे इनके life में बहुत ups and downs आ रहे हैं ठीक है मतलब तुफान आ रहे हैं इनके जिंदीगी में और इनने समझ नहीं आ रहे है कि हो क्या रहे है हो सकता है कि इनको synchronicities भी मिल रही है इनको symbols दिख रहे हैं डिव ability चाते हैं सबसे पहले तो ठीक है आपके रिष्टे में balance चाते हैं कुछ ना कुछ imbalances हैं अब दोनों के connection में तो यह person आपके साथ एक commitment चाते हैं वो चाते हैं कि आप दोनों साथ में time spent करो अगर शादी नहीं हुए तो शादी करो लेकिन सबसे पहला चीज जो मुझे बैलेंस होने की जरुवात हैं कि यह person है वो आपके साथ ही stability चाते हैं ठीक है और उन्हें पता है कि आप उनके लिए perfect हो आप उनको समझने वालों में से हो लेकिन उन्हें असा लग रहा है कि कुछ circumstances ऐसे हो रहे हैं जिसके विए से जो balance है वो नहीं बन पा रहे है और जो आ अपने finances में ध्यान दे रहे हैं successful बनना चाह रहे हैं तो अलग-अलग लोगों के अलग-अलग चीजें होंगे लेकिन definitely यह person अभी के लिए बहुत दा सोच रहे हैं ठीक है बहुत दा मिस कर रहे हैं आपको ठीक है यह इंसान प्रे कर रहे हैं यह इंसान डेफिनेटली प्रे बहुत दादा लेकिन इनको समझ में भी नहीं आ रहा है कि इस connection को फिर से start करना चाहिए या नहीं चाहिए ठीक है लेकिन इनको stability तो आपके तरफ चाहिए ठीक है थोड़े rudeness आपके अंदर हो सकते हैं लेकिन यह आपकी positivity positive side को ही देख रहे हैं इस वक्त चाह रहे हैं कि अपने आप resolve हो और आप दोनों की connection में सबसे पहले अपने आप balance है तो अभी के लिए यह कुछ efforts नहीं डालना चाहरे हैं बलकि आपको बहुत याद कर रहे हैं और बहुत फंसा हुआ सा महसूस कर रहे हैं और वह सोच रहे हैं कि कैसे सारी चीज़ें फिर से ठीक होंगी इन पर आपको मतलब नहीं है परसन वापस आए ना आए अब आप अपने efforts नहीं डालोगे आप अपने power में हो इस टाइम तो यह ना कहीं ऐसा लग रहे है कि आप शायद चेंट हो गए हो आप शायद पहले की तरह इन्हें इंहें इंपॉंटर्स नहीं देना चाहते हैं आप श चली और भी काक्ष देखते हैं आपके लिए 4 नमबर 5 नमबर बहुत इंप्वर्टेंट है है ठीक है، हर चक्रा हो सकता है इमप्वर्टेंट हो को सकत है आपको ऑपन करने की जरुदब बढ़े या आपके पार् função को करने की जरुद रहात पड़े ृज्की आभी ब्लॉग के साथ participate करना चाहते हैं आपके रिष्टे में यह भी एकोल इवेंट टेक चाहते हैं यह भी एफ़र्स डालना चाहते हैं जितना आपने डाला होगा कभी ठीक है और मुझे लग रहा है कि पहले भी इन्होंने डाला था फरस ऐसा नहीं है कि बस आप ही डाले हो उन्होंने भी प्रॉब्लम्स प्राला है कंच्रोल इस परसन को अपने आपको इन्होंने रोका हुआ है अपने आपको बहुत दा कंच्रोल करकर रखें इनकी फिलिंस को कंच्रोल करकर रखा हुए इन्होंने क्योंकि इन्होंने असा लग रहा है कि पता नहीं बैलेंस कब आएगा और इत हों आपको बहुद दिन समंज कर रहे हो रो रहो आपके अपके लिए आहले कि कैसे छीज ठीज ठीज हूं गी ठीए और ना चीज दाल रहे हैं इस वर कि यह इन तो यह कुछ उद्ध आले पन में हैं यह इसकी पर किअब्स आपको यह आपके बिना ठीक है आपकी एकrator यह यह person ठीक है उसमें इन्हें बहुत problems face करनी पड़ रहे हैं अगर married है तो वहाँ पर problems है अगर carrier है तो carrier में इनके problems आ रहे हैं और control कर रहे हैं cleaning to the past यह person past की चीजों पर फंसे हुए है पास्ट की चीजों को याद कर रहे हैं हो सकता है कि इन्हों ने जो हर्ट किया आपको आपके साथ जो भी चीजे जगड़ा हुआ वह उसी के बारे में सोच रहे हैं कि कैसे ठीक होगा इन ऐसा लग रहा है कि होगा भी इनकी जो सोल है वह अब निकल रही है इनके प्रैक्टिकालिटी से इनके बॉड़ी से कंप्लीशन ये परसन आपके साथ कंप्लीशन चाहते हैं वह चाहते हैं कि जो रिलेशन्शिप आप दोनों के बीच में आदा दूरा रहा गया था जो आपको वह छोड़के चले गए आप दोनों के भी सेप्रेशन आ गया था जो चीज कंप्लीट नहीं हो पाई वह चीज आपके साथ ये कंप्लीट करना चाहते हैं वह आपके साथ एक स्टेबल फैमली बनाना चाहते हैं वह आपके साथ शादी करना चाहते हैं वह आपके साथ एक रिलेशन्शिप चाहते है जो कि कभी खतम ना हो एक complete वे में आपका connection यह चाते हैं तो अब हम guidance का आज देखते हैं आपके लिए उसके बाद हम पर्समें मेसेज़ेस देखते हैं कि वह आपको क्या मेसेज़ेस देना चाहते हैं ठीक है देखते हैं अब बहुत लोग के लिए आप लोग के पास communication आने वाला है इस परसन की mercury श्रॉण होने वाली है विदिन वीक विदिन अमन्थ और यह परसन आपसे communicate करेंगी और जब यह परसन आपसे communicate करें तब आप भी इने accept करें इनकी बातों को समझे रधर दैन अगर आप प्यार से आराम से बात करोगे तो आप जैसा कर रहे हो वैसा ही आपको रिटर्न में मिलेगा यह पर ने थे फिश्ते में ऊहरे वह के यह पर छी सिखने हैं तो बहुत सकता है कि त्च यहां हो इसî आपने अपने समझा है ठीक है उसको अपने negative way में नहीं लिया और आपको और भी inner work करने की जरूरत है आपको और भी चीज़े सीखना है जिससे आपकी progress हो पाए आप दोनों के रिष्टे में progress हो पाए अगर आप inner work कर रहे हो तो उसके बारे में आप और भी जानकारी लो उसके बारे में आप हायर लेवल पर जाए ठीक है और भी अपने उपर work करें ठीक है अपने आपको और भी शक्षम बनाए ताकि जो चीज़े हैं और भी progress हो पाए चलिए आप personal messages देखते हैं हम सबसे पहला message है काश अभी तुम मेरे बाहूं में होते या होती ओके तो यह person आपको हग करना चाहते हैं मिस करें बहुत जादा फिर है please don't ever forget me वो चाहते हैं कि आप उन्हें कभी ना भूलो इसके बाद है हमारे पास तुम्हारी बीना हर एक पल दर्द भरा लगता है definitely मैंने कहा था पहले ही काश में भी यही आये थे आपके absence में यह बहुत अक्यला पन महसूस करते हैं इन्हें दर्द होता है मुझे call करो छिक है तो यह चाहते हैं कि आप उन्हें call कर आप उनसे बात करो आप उन्हें दर्द समझो ओके हो सकता है, कुछ लोगों ने, आप लोगों ने ब्लॉक करकर रखा है इने, तो ये चाहते हैं कि एन ब्लॉक करो आप, फिर एक काश वो वल, पैदा ही नहाँ हो, जिस पल में नज़र तुन आए, ये सौंग भी है, गाईज, तो ये चाह रहे हैं कि ऐसा पल कभी ना आए, जि की presence feel करना चाते है person pile 1 में भी यह message आया था फिर है मैं अभी हम दोनों का future plan कर रहा हूं या कर रही हूं definitely a person plan कर रहे हैं आप दोनों के रिष्टे को ठीक है चाते तो है balance आप दोनों के connection में फिर है मैं तडप रहा हूं तडप रही हूं तुम्हारे लिए यह person तडप रहे हैं आपके लिए आपको पाना चाते हैं लेकिन कोई action भी लेना नहीं चाह रहे हैं इस वक्त फिर है मैं तुम्हारे साथ शादी के सपने देखता हूं या देखती हूं या आपके साथ शादी के सपने देखते हैं definitely four or once का कर दो बार है तो definitely यह person आप शादी तो करना ही चाहते हैं ठीक है यह चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में completion हो merit life हूँ आप दोनों की चलिए और भी message देखते हैं तो से पहला message है मेरी सपनों के राणी राजा हो तुम्हारे परसन के dream boy or dream girl हो आप ideal फिर है yes I am toxin you know what I have issues but I am not able to fix it but I am trying to make myself better for you this person toxic है लेकिन आपने आपको सुधारने की कोशिश कर रहे हैं चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं आपके लिए फिर है जब तक जहां मेरे नाम तू यह song है guys को जरूर सुनना हो सकते यह person आपको dedicate करना चाहते हूँ I am planning a surprise for you so be ready okay यह person आपके लिए surprise ready कर रहे हो सकते है जब मिलो या कुछ surprise ही आपको दें sudden surprise I miss you और यह person बहुत जादा मिस कर रहे हैं आपको बहुत ही जादा ठीक है यह से बात करना चाहते हैं guys बट कर नहीं रहें कुछ से सिर्फ तूम यह बस आपको ही पाना चाहते हैं so guys यह थी आप लोग की रीडिंग I hope आप लोग को पसंद आए अगर पसंद आर इस नहीं ठुई है तो please do like, comment, share and subscribe मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई पाल चू